Hello guys, welcome to my channel. This is Appa Kale. Please like, subscribe and share also. आज अपन बात करने वाले हैं यूरोप के कौन से ऐसे कंट्री जो ज़्यादा पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाली, इंडियन, श्रीलंकन को जॉब देती है, हायर करती है। वो टॉप फाइव कंट्री अपन आज देख देखने वाले हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बोलता हूँ, अभी सबसे ज़्यादा यूरोप में जॉब देने वाली कंट्री कौन सी होगी तो वो क्रोएशिया है। क्रोएशिया बहुत सा क्रोएशिया में बहुत सारे वैकेंसी पर भरे पड़े हैं अभी। स्पेशली कंस्ट्रक्शन में काम कर कंस्ट्रक्शन में काम करने वाले, जो कंस्ट्रक्शन को जिसका काम आता है उनको उनको भी वीज़ा दे रही है। उसके बाद हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री मीन्स जो जिसके पास शेफ का एक्सपीरियंस है, वेटर्स का एक्सपीरियंस है और हाउसकीपिंग का एक्सपीरियंस है, उनको भी क्रोएशिया बुला रही है अभी। और मेसन मेसन का मेसन को भी क्रोएशिया हायर करती है। और उसके बाद सेकंड नंबर में यूरोप में फॉरेनर का हायर करने वाली कंट्री है माल्टा। माल्टा टूरिस्ट प्लेस है तो वो स्पेशली ज़्यादा रिक्रूटमेंट हॉस्पिटलिटी रिलेटेड जॉब के लिए करती है। Cook, chefs, housekeeper, cleaner, kitchen helper and service में। और उसके बाद कंस्ट्रक्शन में भी माल्टा हायर करती है और नर्सिंग में भी माल्टा माल्टा फॉरेनर को हायर करता है। और माल्टा होने के बाद थर्ड नंबर पे आता है Finland. Finland में अभी इतना लेबर शॉर्टेज है, बहुत लेबर शॉर्टेज है। Finland भी बहुत सारे वीज़े दे रहे हैं। वो स्पेशली ज़्यादा Finland में जॉब मिल रहा है वो जो हॉस्पिटलिटी रिलेटेड है, कुक, शेफ्स को और कंस्ट्रक्शन लाइन को भी Finland में जॉब मिल रहा है। वो Finland Finland होने के बाद से फोर्थ नंबर पे आता है Germany. Germany भी स्पेशली जिसके पास IT का एक्सपीरियंस है, जिसके पास कंप्यूटर का एक्सपीरियंस है चार पाँच साल का इंजीनियर्स, उनको Germany वीज़ा देता है, वीज़ा दे रही है। और उसके बाद जो स्पेशली हॉस्पिटलिटी में जो कुक और शेफ्स है जिनके पास चार चार पाँच पाँच साल का एक्सपीरियंस है, उनको भी Germany वीज़ा दे रहा है अभी। Germany में भी बहुत लेबर शॉर्टेज है। और उसके बाद आता है नीदरलैंड। नीदरलैंड नीदरलैंड बहुत खूबसूरत कंट्री है यूरोप के अंदर। और वो नीदरलैंड में भी बहुत अभी लेबर शॉर्टेज है, तो नीदरलैंड भी अभी बहुत वीज़ा दे रहे हैं, वीज़ा रेशो भी अच्छा है अभी नीदरलैंड का। वो स्पेशली ज़्यादातर फार्मिंग फार्म जो फार्मिंग में काम करते हैं, फार्म वर्कर है, उनको नीदरलैंड वीज़ा दे रहे हैं। उसके बाद जो हॉस्पिटल रिलेटेड जिसको एक्सपीरियंस है, cook, chefs, housekeeper housekeeper और सर्विस में जिसको एक्सपीरियंस है अच्छा, उनको भी नीदरलैंड बुला रहा है अभी। और कंस्ट्रक्शन में कंस्ट्रक्शन का जिसको एक्सपीरियंस है अच्छा खासा, उनको उनको भी नीदरलैंड बुला रहा है। नीदरलैंड में भी अच्छा अपॉर्चुनिटी है अभी, क्योंकि लेबर शॉर्टेज है पेंडेमिक की वजह से बहुत यूरोप में बहुत सब कंट्री में है। पर आपको सबसे इजी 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 मतलब जो हायर कर रहा है अभी ना कि इजी वीज़ा दे रहे हैं कंट्री, ये चार पांच कंट्री है। किसी को भी यूरोप में आना है अभी यही सही टाइम है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। क्रोएशिया ट्राई कीजिए, माल्टा ट्राई कीजिए, Finland ट्राई कीजिए, नीदरलैंड ट्राई कीजिए। इस आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी अभी 2023 में। सो गाइज आज ही अपना ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट करो, किसके अपने कंसल्टेंसी थ्रू जिसको आप बिलीव करते हो उनके थ्रू भी, जिसके पास जिस कंट्री का वैकेंसी है उनसे ट्राई करो और यूरोप में आ जाओ। अब यही समय है क्योंकि अभी बहुत सारा वैकेंसी यूरोप में हर हर जगह। तो आ, आ, जिसको भी जिसका भी ड्रीम है बाहर के कंट्री में जॉब करने का, यूरोप में जिसको भी आने का ड्रीम है उसके लिए अभी यही सही टाइम है। इसके बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा बाद में, अभी एक, एक डेढ़ साल के बाद देखो किधर भी वैकेंसी नहीं रहेगा, बहुत स्ट्रिक्ट हो जाएगा। अभी आने के लिए क्रोएशिया सबसे सही है क्योंकि अभी क्रोएशिया शेंगेन में आए तो यहाँ पे यूरो स्टार्ट हुआ है और वैकेंसी भी बहुत सारे सारे बढ़े पड़े और ये डेवलप मतलब अभी डेवलप होने वाली कंट्री है, अभी डेवलप हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पे बहुत कंस्ट्रक्शन में बहुत वैकेंसी है और हॉस्पिटलिटी में कुक शेफ्स की और क्लीनर हाउस कीपिंग की भी बहुत वैकेंसी है क्योंकि अभी समर चालू हो रहा है तो सी, जो स्पेशली सी साइड में समर में होटल रेस्टोरेंट्स रहते तो वहाँ पे अभी बहुत सारी वैकेंसी है और माल्टा में भी बहुत सारी वैकेंसी है अभी हॉस्पिटलिटी के लिए। जिसको भी यूरोप में आना है तो गाइज अभी अप्लाई करो और अभी आ जाओ क्योंकि यही सही टाइम है। Thank you so much guys. Video को यार लाइक करो, सब्सक्राइब करो मेरा चैनल, मैं इतना अच्छा आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो बना रहा हूँ। So please guys, thank you so much.